एक नया धारवाहिक आने वाला है, क्योंकि मंत्री भी कभी ग्रैजुट थी, और उसका ओपनिंग लाइन में बताती हूं क्या होगा, क्वालिफिकेशन के भी रूप बदलते हैं, नए नए सांचे में ढलते हैं, एक डिगरी आती है, एक डिगरी जाती है, बनते एफिडेविट नए हैं, जिस तरीके से स्मिती इरानी जी ने, पर से सुना देंगे जिस तरीके से स्मिती इरानी जी हने अपने एफिडेविट को लेकर, एक शीज कायम की है, कि किस तरीके से graduate से बारवी कक्षा के हो जाते हैं वो मोधी सरकार से ही और मोधी सरकार में ही मुम्किन है शुरुवात में उनकी 2004 की डिग्री से करना चाहती हूँ आफी डेविट से करना चाहती हूँ जो उन्होंने फाइल की थी जहांपे वो बीए थी उन्होंने 96 में BA किया था Delhi University School of Correspondence से किया था ये बकाइदा उनका election का एफी डेविट है फिर वो graduate हुई 2011 में BA से उन्होंने कहा BA से उनका मन नहीं लग रहा है तो क्यों ना हम BCOM की डिग्री बना ले तो उन्होंने अपना एफी डेविट राजिस सभा में लिखा है जहां पे कहती है School of Correspondence Delhi University BCOM Part 1 पर साल बदल जाता है वो डिसाइड करती है कि अब हमें 94 में करना है फिर आता है 2014 और 2014 में वो फिर Delhi University से हटकर School of Open Learning में Delhi University के अंतरगर जो चलता है वहाँ पर BCOM Part 1 फिर से कर रही है 94 में फिर उन पर सवाल पूछा जाता है कि आपके एफी डेविट में अलग-अलग सवाल या निशान क्यूं खड़े हो रहे हैं तो वो कहती है आप मेरी डिग्रियों के बारे में पूछ रहे हैं मेरे पास तो येल की डिग्री भी है जो मुझे मिल चुकी है पर मैं वो अफिडेविट में नहीं लिख रही तो इस ताइम हमें पूरी उमीद थी के वो अपनी येल की डिग्री को भी मेंशन करेंगी येल डिग्री के साथ साथ जो भी उनकी उपलब्धियां है पिछले पांच साल में हो सकता है कुछ पीएजडी कर लिया हो उनोंने पर पीएजडी जूट बोलने में क्या वो थाबित हो चुका है और वो पीएजडी अब बताता है क्योंकि आज देश के सामने और मैं आपको बता दूं 2017 में जब राजे सभा का वो नॉमिनेशन भर रही थी वो गुजरात के इलेक्शन कमिशन ने दराया था धंकाया था क् अब कुछ दिन पहले ही जैसी हमने इस मुद्दे को उठाया उन्होंने उनका एफिडेविट अपलोड किया है वर्ना फाइनली अमेथी के रास्ते से और उसके हवाले से खबर मिली है कि उन्होंने कबूल किया है कि पिछले चार एफिडेविट में उन्होंने देश को जूट बोला है देश को बरगलाया है और वो बीकॉम पार्ट वन में भी उन्होंने डिग्री कोस कंप्लीट नहीं किया है ये देश के सामने एक नई हक और सच्चाई आई है कि कितना जूट परोसने का काम भारतिय जनता पार्टी ही नहीं भारतिय जनता पार्टी के senior leaders रोज देश में करते हैं और हमें दिक्कत इस बात की नहीं है उनके educational qualification है या नहीं है हमारे देश ने दिखा है कि दसवी पास हो बादवी पास हो अगर उनके पास vision हो और mission हो तो देश की तकदीर दिशा दिशा बदल सकते हैं पर गुस्सा इस बात से आता है कि ये मंत्री साहिबा पिछले इतने सालों से गलत ऐफिडेविट देश के सामने लाए जा रही है ये सोचकर कि कोई उनसे ये सवाल नहीं पूछेगा और साथ ही साथ मैं ये ही पूछना चाहती हूँ कि अपनी गलत record एक लीगल आफिडेविट में डालना क्या ये offense नहीं है section 125A के अंतरगत और section 33 के साथ अगर इसको पढ़े representation of people's act 1950 तो ये एक कानूनी प्रावधान है जहां पे उनको सजा मिल सकती है तो इस तरीके से अपनी power का इस्तिमाल करकर high court पे भी पाबंदी लगा देना कि आप लोग उनकी educational degrees को देश के सामने नहीं रख सकते हैं मैं मानती हूं ये misuse of authority भी है तो क्यों ना हम union minister श्रीमती स्मिर्थी इरानी से कहें कि moral authority के अंतरगात अगर कोई moral authority उनमें रह गई है वो step down करें immediately और उनका disqualification क्यों ना माना जाए जिस तरीके से वो देश को affidavit के माध्यम से बर्गलाने का काम अपनी educational degree को लेकर कर रही है